कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी इन दिनों मंदिर मंदिर द्वारे द्वारे घूम रहे हैं। क्यों न घूमे, पांच राज्यों में चुनाव है, उसके बाद आम चुनाव है। उनके कदम नरम हिंदुत्व की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। कभी जनेऊ धारण कर रहे हैं, कभी धोती धारण कर रहे हैं, कभी कैलाश मानसरोवर की यात्रा कर रहे हैं। लेकिन वो आखिरकार उन नेताओं क्या क्या करें जिनके बोल किसी न किसी दिन आकर के बिगड़ जाते हैं और उनके सब किए कराए पे पानी फेर देते हैं। जी हाँ, एक बार फिर से बोल बिगड़े हैं Shashi Tharoor साहब के, वो अपने बोल के लिए जाने जाते हैं। सोचिए ऐसा क्यों हो रहा है और कैसे वो ऐसे नेताओं को कंट्रोल करेंगे। मैं हूं विद्याशंकर तिवारी, इंडिया न्यूज़ के डिजिटल इंडिया न्यूज़ के डिजिटल चैनल InKhabar के लिए। Shashi Tharoor साहब के एक बार फिर बोल बिगड़े हैं। उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के लिए कुछ ऐसे शब्द यूज कर दिए हैं जिसका जवाब कांग्रेस से नहीं बन पा रहा है। वो कह रहे हैं कि शिव की मूर्ति पे वो बिच्छू की तरह है जिसको चप्पल से भी नहीं पीटा जा सकता, नहीं हटाया जा सकता। अब इसको लेकर के इतना हंगामा मचा हुआ है कि बीजेपी जो है कांग्रेस से जवाब मांग रही है कि राहुल गांधी, सोनिया गांधी जवाब दें, माफ़ी मांगें कि या Shashi Tharoor के बोल पे कुछ क्लेरिफिकेशन दे। एक तरफ वो महादेव के चक्कर लगा रहे हैं, Mahakaal में जा रहे हैं, कैलाश मानसरोवर जा रहे हैं, दूसरी तरफ ये ऐसे शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब बीजेपी को तो मौका मिल गया है। अब ऐसा नहीं है कि कांग्रेस में सिर्फ Shashi Tharoor साहब ही है, कांग्रेस में तो ऐसे बहुत सारे नेता हैं। दिग्विजय सिंह साहब हैं जो नाराज़ होकर के रूठ करके बैठे हुए हैं कि मेरे बोल से जब आपके वोट बैंक बिगड़ जाता है तो मैं क्यों चुनाव प्रचार करूं। उस दिग्विजय सिंह के अलावा मणिशंकर सिंह, मणिशंकर अय्यर जो है इसी चीज़ के लिए जाने जाते हैं कि कब वो क्या बोल देंगे, अपने बोल को लेकर के बीच में वो पार्टी से सस्पेंड भी हुए थे। कपिल सिब्बल साहब हैं, पी चिदम्बरम भी जब तक ऐसे बोलते रहते हैं। तो कांग्रेस में ऐसे नेताओं की एक लंबी फेहरिस्त है जो गाहे बगाहे अवसर ऐसा हो या ना हो वो बोल जा, कुछ ऐसा कुछ ना कुछ ऐसा बोल जाते हैं जो कि कांग्रेस के पेशानी पे बल बढ़ा देता है। अब राहुल गांधी घूम रहे हैं राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ समेत पांच राज्यों में वोट के लिए, क्योंकि वहां पे नवंबर दिसंबर में चुनाव है। और इधर लिटरेरी फेस्ट में जो है इन्होंने ऐसा शब्द बोल दिया जिसका कि कांग्रेस से जवाब नहीं बन पा रहा है। अब सवाल यही है, राहुल गांधी के लिए सबसे बड़ी चुनौती ये है कि उन्होंने अध्यक्ष पद संभाल लिया, कांग्रेस में जान फूंकने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ऐसे नेताओं का वो करे तो क्या करें, ना उन्हें निगलते बन रहा है ना उगलते बन रहा है। मणिशंकर अय्यर कभी हटाए जाते हैं, कभी निकाले जाते हैं, कभी निलंबित किए जाते हैं, फिर वापस लिए जाते हैं। और उन्हें यूथ और जो बुजुर्ग नेता है उसमें बैलेंस भी बना बनाना है। और इधर बीजेपी है कि मौके की ताक में बैठी रहती है और जैसे उसे मौका मिलता है वो, वो वार करना शुरू कर देती है। अब वो इंसल्ट Mahakaal का हैशटैग चल रहा है कि एक तरफ आप जो है Mahakaal के दर्शन कर रहे हो और दूसरी तरफ आपकी पार्टी के नेता ऐसे बोल रहे हैं। अब देखना है कि राहुल गांधी जी ऐसे नेताओं पर कैसे अंकुश लगाते हैं। तो जी हाँ, आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल InKhabar और इसे सब्सक्राइब कीजिए।